यूपी के नौ विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं। दरअसल ये उपचुनाव इसलिए हो रहा है कि यहाँ पर इस नौ सीटों पर कोई भी प्रेजेंट टाइम में विधायक नहीं है, इसीलिए यूपी के नौ सीटों पर उपचुनाव चुनाव आयोग ने घोषणा कर दी है कि चुनाव होगा। अब ये चुनाव में मायावती जी भी अपनी किस्मत आजमा रही हैं। हालांकि आपको बता दें कि बहुजन समाज पार्टी एक नेशनल पार्टी है और इसको हम नहीं कह सकते कि आप किस्मत आजमा रही हो या चुनाव लड़ रही हो। लेकिन आपको बता दें कि आज जो लेटेस्ट खबर लगी है, जो मुझे न्यूज़ मिली है, उससे साफ जाहिर हो रहा है कि यूपी के इस नौ विधानसभा सीटों में कम से कम पांच ऐसी विधानसभा सीटें हैं जो बहुजन समाज पार्टी के खाते में जा रही है। दो सीट तो ऐसी है जो परंपरागत बसपा ही जीतती थी अभी तक और आगे भी बसपा जीत सकती है, क्योंकि जिस पार्टी के चरित्र में इतना शक्तिशाली भरा हो, लोग उस पार्टी की बखान करते हों, उस पार्टी को हारना उस सीट पर तो बिल्कुल मुमकिन नहीं है। तो इस सीट पर बसपा जीतेगी, इसका क्या सबूत है, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। बाकी नौ सीटों पर जो उपचुनाव हो रहे हैं, मायावती जी ने कितने प्रत्याशी को खड़ा किया है, कौन-कौन से वर्ग से आते हैं, ये भी आपको बताएंगे। वहीं पीडीए के सबसे बड़े नेता और बहुजनों के नायक अखिलेश यादव जी कितने प्रत्याशियों को उतारा है, कौन से जाति के हैं, और सोचिए पीडीए में कितनी हिस्सेदारी पीडीए को मिली है, यानी पिछड़े दलित अल्पसंख्यक को मिली है, आदिवासी को मिली है, कितनी सीटें मिली है, ये भी आपको बताएंगे। सबसे रोमांचक गेम यूपी के नौ विधानसभाओं पर होने वाला है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं, हर खबर आपको विस्तार से बताते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पराग और आप सभी का एक बार फिर से मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। साथियों, यूपी के नौ विधानसभा सीटों को अब हम विस्तार से समझते हैं। दरअसल यूपी में नौ विधानसभा जो सीट के चुनाव होने वाले हैं, उस पर सबसे पहले आपको बता दें कि बहुजन समाज पार्टी ही क्यों जीत दर्ज करने वाली है। दरअसल आपको एक ऐसी सीट है जो समझाते हैं वहां पर आखिर बहुजन समाज पार्टी चुनाव क्यों जीतेगी। यूपी में एक सीट है कटेहरी विधानसभा, और कटेहरी विधानसभा का एक वर्चस्व रहा है काफ़ी समय से। जब से कांग्रेस और बीजेपी ने इस सीट को छोड़ा है, तब से समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी चुनाव लगातार जीतते आई हैं, जिसमें से एक बार सिर्फ समाजवादी पार्टी के खाते में इस विधानसभा की सीट गई है और लगातार बहुजन समाज पार्टी के खाते में सीट ये दनादन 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 चली गई है। तो आपको बता दें कि कचहरी विधानसभा में कुर्मी समाज ज़्यादा है, कचहरी विधानसभा में, और यहाँ से मायावती जी हमेशा कुर्मी प्रत्याशी को उतारती हैं, लेकिन इस बार मामला गड़बड़ा गया है।
मायावती जी ने जैसे ही कुर्मी प्रत्याशी को उतारा, यानी वर्मा प्रत्याशी को जैसे ही उतारा है, और वर्मा जी मिशनरी आदमी हैं, तो वर्मा जी को उतारा है, तुरंत तत्काल अखिलेश यादव जी ने भी वर्मा प्रत्याशी को यहाँ पर चुनाव मैदान में उतार दिया है। अब बीजेपी की बी टीम किसे कहें, खैर इसको छोड़िए, मुद्दा दूसरा है। तो यहाँ पर शोभावती वर्मा को भी और अमित वर्मा जी, दोनों वर्मा जी साथ में चुनाव लड़ रहे हैं। एक अमित वर्मा जी बहुजन समाज पार्टी से हैं, वहीं दूसरा लालजी वर्मा धर्मपत्नी शोभावती जी जो है वो समाजवादी पार्टी से विधानसभा के चुनाव लड़ रही हैं। अब बात यह है कि कटेहरी विधानसभा की जो सीट है वो उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे तक ये बीजेपी और कांग्रेस और जनता दल के समर्थन में रही, हमेशा यहाँ से क्षत्रिय विधायकों के पास रही है। लगातार यहाँ से यही तीनों पार्टियां चुनाव जीतती रही हैं उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर के उन्नीस सौ इक्यानवे तक। ये सिर्फ और सिर्फ इन्हीं तीनों के कब्जे में रही है ये विधानसभा की सीट। लेकिन अब मामला जो है बदल चुका है। अब इस सीट पर वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में पहली बार बसपा के कुर्मी समाज के रामदेव वर्मा जीते तो इसके बाद बसपा के ही टिकट पर इस सीट पर कश्यप निषाद समाज से धर्मराज कश्यप लगातार उन्नीस सौ छियानवे, दो हज़ार दो और 2007 जीतते रहे। बसपा की यह परंपरागत सीट रही है। बसपा ने उन्नीस सौ तिरानवे से 2007 तक इस सीट को चार बार जीता है। वर्ष 2012 में पहली बार समाजवादी पार्टी के शंखलाल मांझी जी यहां से चुनाव जीते थे। तो ये सबसे बड़ी खबर है। और आपको बता दें कि यहाँ पर अब जो मामला था कि लालजी वर्मा की परंपरागत सीट टांडा रही है। लालजी वर्मा से पहले इस सीट पर मुसलमान विधायक हुआ करते थे उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ सतहत्तर और उन्नीस सौ तिरानवे, दो हज़ार बारह। ये सीट जो है निसार अहमद अंसारी, अब्दुल हफीज़ और मसूद अहमद जो बसपा से थे और अजीमुल हक पहलवान ये भी बसपा से जीते, जबकि अब्दुल हफीज़ जो है वो जनपा से थे और अंसारी जी कांग्रेस से थे। तो लगातार आप समझिए कि ये सीट जो है कटेहरी की, ये बसपा की परंपरागत सीट रही है। अब 2022 की अगर हम यहाँ पर जो है डाटा निकालें तो 2022 में यहाँ पर आज़ाद समाज पार्टी भी चुनाव लड़ रही थी। नोटा और आज़ाद समाज पार्टी और आम आदमी पार्टी, ये तीन पार्टियां चुनाव लड़ रही थी और तीनों पार्टियों ने मिल करके कुछ ज़्यादा खैर विशेष वोट नहीं पाई थी। भारतीय जनता पार्टी को यहाँ पर मिला था पचासी हज़ार आठ सौ अट्ठाईस वोट, जबकि बसपा को अट्ठावन हज़ार चार सौ बयासी, वही कांग्रेस को दो हज़ार उनचास वोट मिला था, जबकि नोटा को चौदह सौ बावन वोट, बानबे वोट मिला था। आज़ाद समाज पार्टी को नौ सौ सतहत्तर, जबकि आम आदमी पार्टी को 922 वोट मिला था। वहीं समाजवादी पार्टी के लालजी वर्मा को 2022 में लालजी वर्मा चुनाव लड़े थे। तिरानबे हज़ार पाँच सौ चौबीस वोट लालजी वर्मा जी को मिला था, ये विधायक बने थे और यहाँ पर कई पार्टियों ने अपनी किस्मत आजमाई थी। इस सीट पर फिर से उपचुनाव होने वाला है। असल मायने में पीडीए जो निभाया है वो मायावती जी ने निभाया है। आपको बता दें कैसे, यहाँ लिस्ट शो हो रही है, आप देखिए नौ सीटों पर बीएसपी ने उपचुनाव को लेकर बहुजन समाज पार्टी ने सभी सीटों पर अपने प्रत्याशियों की घोषणा कर दी है। बसपा की तरफ से दी गई जानकारी के अनुसार कुदरंकी से रफतुल्ला उर्फ नेता छिद्दा, फूलपुर से जितेंद्र ठाकुर और सीसामऊ से वीरेंद्र शुक्ला और मझवा से दीपू तिवारी, कचहरी से अमित वर्मा उर्फ जितेंद्र वर्मा, मीरापुर से शाह नजर, जबकि गाजियाबाद से पीएन गर्ग और करहल से अवनीश कुमार शाक्य को टिकट देकर मैदान में उतार दिया गया है। तो ये नौ लोगों की लिस्ट है जिसे बहुजन समाज पार्टी ने पीडीए दिखाते हुए, पीडीए का मतलब समझाते हुए प्रत्याशियों को उतार दिया है। सर्व समाज के लोगों को उपचुनाव में चुनाव लड़ने के लिए उतार दिया है। अब बात करते हैं अखिलेश यादव ने आखिर किस किस लोगों को चुनाव मैदान में उतारा है। तो नौ सीटों पर अखिलेश यादव जी ने अपने पूरे परिवार को चुनाव मैदान में उतार दिया है। पूरे परिवार को, चाचा, बहू, बहन, जीजा, सभी लोगों को। उत्तर प्रदेश में नौ सीटों पर विधानसभा के उपचुनाव होने हैं। खास बात यह है कि सभी पार्टियों ने इन नौ सीटों पर प्रत्याशी उतारे हैं, लेकिन समाजवादी पार्टी एक ऐसी पार्टी है जिसने अपना पूरा परिवार उतार दिया है। कहीं से भतीजा तो कहीं से बहू तो कहीं से भाई तो कहीं से नाती को चुनाव लड़ाया जा रहा है और कहते हैं कि हम परिवारवाद नहीं करते हैं। बीजेपी भी सपा के ही राह पर है, बीएसपी ही ने परिवारवाद नहीं किया है, क्योंकि बीएसपी जनता को ही श्रेष्ठ मानती है। बीजेपी व सपा परिवारवाद को अब फैसला जनता को करना है। दरअसल बीजेपी ने भी लगभग परिवारवाद को ही बढ़ावा दिया, जबकि समाजवादी पार्टी ने पूरे परिवार को उपचुनाव में उतार दिया। और आपको बता दें, कांग्रेस पार्टी यूपी में उपचुनाव नहीं लड़ेगी, ये सबसे बड़ा कांग्रेस का फैसला है। वहीं आपको बता दें, सबसे बड़ी खबर आज की ये है कि बहुजन समाज पार्टी के खाते में करहल विधानसभा सीट की भी जो है विधायकी सीट जा रही है बसपा के खाते में, और वहीं पर कटहरी की भी जा रही है। दोनों सीट इतने मजबूत है कि ये बहुजन समाज पार्टी के खाते में जा रही है। अब बात करते हैं गाजियाबाद से विधानसभा छप्पन से जो पहले प्रत्याशी रह चुके बसपा के रवि गौतम, अब वो असदुद्दीन ओवैसी के साथ में हैं। लोगों ने इन पर कमेंट किया है और उन्होंने कहा कि अब मैं बसपा को छोड़कर और A I M I M के साथ जा रहा हूँ। खैर, इनको बधाई। लेकिन जो लोगों ने कमेंट किया इनके ट्वीट के नीचे, वो आपको मैं सुनाता हूँ। इससे यह पता चलता है कि बाबा साहेब के मिशन को धोखा देने वाले लोग अपने ही हैं। आज तक बाबा साहेब की बात सच होती आई है कि हमें पढ़े लिखे लोगों ने ही धोखा दिया है। जिन्होंने भी संगठन बनाए वह लोग बसपा के साथ कभी नहीं आ सकते, वह सिर्फ दिखावा करते नजर आएंगे। तो आप कल्पना नहीं कर सकते कि अगर आपको मिशन चलाना था, पार्टी का व पद का कोई मोह नहीं था, तो आप चुनाव क्यों लड़ रहे थे? और अगर बसपा ने आपको इनकार कर दिया था तो आपको मिशन से ही मतलब था ना, बाबा साहेब के मिशन से मतलब था, तो आप मिशन चलाते। पार्टी में इसका मतलब कि आप चुनाव लड़ना चाहते थे, चुनाव लड़ने के इच्छुक में थे, आपको मिशन से कोई मतलब नहीं है। अगर मिशन से मतलब होता तो A I M I M के साथ आप नहीं जाते, आप पार्टी के साथ निर्दलीय चुनाव लड़ जाते, अपनी पार्टी बनाकर चुनाव लड़ते, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया। खैर, ये लोगों की राय थी, आप लोग की इस पर क्या राय है, क्या जवाब है, ज़रूर हमें बताइएगा। इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। जय भीम, नमो बुद्धाय।